फ्रेंस बार बार पोस्पोन होते होते आखिर का राजे देवबन की फिल्म मैदान रिलीज हो गई है। फ्रेंस फिल्म को एडवांस बुकिंग में ठीक ठाक रिस्पोन्स मिला है और इसके ट्रेलर को फैंस ने काफी पसंद भी किया है। अब जब फिल्म रिलीज हो गई है तो इसे ओडियंस भी खुब पसंद कर रही है। हाली में फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग रखी गई जिसे देखने के लिए फिल्म इंडरस्टी के कई दिक्रत पहुँचे। बॉलिवूट के लेरिष्ट और स्क्रीन डाइटर जावेद अक्तर भी ये फिल्म देखने के लिए गए थे। उन्होंने सोसल मीडिया के जरिये ये बताया कि उन्हें ये फिल्म कैसी लगी। फ्रेंस जावेद अक्तर उन सक्सियोतों में से एक हैं जो काफी जिन्वेन बाते करते हैं। हाली में उन्होंने रनबीर कपूर की फिल्म अनिमल को निशाना बनाया था और फिल्म की बुराई करते नजर आये थे। बे हमेशा से आनेश्ट रिव्यू देने के लिए जाने जाते हैं। अब उन्होंने अज़े देवगण की मैदान देख लिए है। जिसकी स्क्रीनिंग हाल ही में मुंबाई में रखी गई थी। उन्हें फिल्म पसंद आई। और बे फिल्म की तारीफ करते नहीं धक रहे हैं। फ्रेंच अपने ट्विटर अकाउंट पर उन्होंने फिल्म की तारीफ करते हुए लिखा। मैंने मैदान देखी ये एक सची गटना पर बनी फिल्म है। जो हर एक भारते को उसकी उन अचीवमेंट्स के लिए सीना चोड़ा करवा देती है। जिसके बारे में दुर्भाग्य वर्स बहुत सारे लोग जानते ही नहीं है। एक बार जरूर देखने वाली फिल्म, फिल्म के प्रोडियूसर बोनी कपूर, डिरेक्टर अमिस सर्मा और जबरजस्त परफॉमेंस देने वाले आजी देवगन को डेट सारी बदाए। अला कि फ्रेंड्स आपने ये मूवी देखी है तो आपको ये मूवी कैसी लगी अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में जरूर दें। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें। और अगर आप इसी तरह एक वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर दें।